आज हम बनाएंगे kantola ki sukhi sabji. आप इसे kantola fry भी बोल सकते हैं। ये सब्जी बहुत हेल्दी और बहुत फ़ायदेमंद होता है। मैं video में आगे इसके फ़ायदे भी बताऊंगी। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने पाँच सौ ग्राम kantola अच्छे से धोकर और साफ़ करके लिया है। ये बड़ा वाला kantola है। kantola दो तरीके के होते हैं, दूसरा इसके साइज में आधा होता है। इसे आप दस पंद्रह मिनट के लिए पानी में डुबो कर रखें ताकि इसकी मिट्टी और गंदगी अच्छे से साफ़ हो जाए। तो सबसे पहले हम इसे काटेंगे। तो पहले हम इसके दोनों साइड के हिस्सों को थोड़ा थोड़ा काट कर हटा देंगे। फिर इसे हम गोल गोल काटेंगे। आप अपने अनुसार इसे काट सकते हैं। इसे अलग अलग जगहों पे अलग अलग नाम से जाना जाता है। कई जगहों पे इसे kantola, ककोड़ा, मीठा करेला या कई जगहों पर इसे जंगली करेला भी बोला जाता है। हमारे यहाँ इसे खेकसी बोला जाता है। आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। हमने यहाँ पर सभी kantola को काट लिया है। आप देख सकते हैं मैंने इसे ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला भी नहीं किया है। आप भी इसे ऐसे ही काटिएगा। तो अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए गैस ऑन करके रखा है। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून तेल। तेल गर्म हो गया है। तेल गर्म होने पर हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च और हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे और इसे चटकने देंगे। जीरा अच्छे से चटक गया है और अब हम इसमें कटा हुआ सब्जी डाल देंगे। शुरू में हम सब्जी को तेज़ आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई करेंगे और इसे हम बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि ये सब्जी करेला की तरह कड़वा होता है, पर ऐसा नहीं है। इसे मीठा करेला बोला जाता है। इस सब्जी को आप एक बार मेरे तरीके से बनाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और ये सब्जी हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और इसे दुनिया के सबसे ताकतवर सब्जी भी माना जाता है। इस सब्जी में प्रोटीन और आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। साथ ही इसमें फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट तत्व भी पाए जाते हैं। सब्जी का कलर चेंज होना शुरू हो गया है और अब हम यहाँ गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें वन टीस्पून हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इसे मिला लेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कुछ और मसाले जैसे कि धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर और आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर इसे कम तेल में और कम मसाले के साथ सिंपल तरीके से बना रहे हैं, तो हम इसमें और मसाले नहीं मिलाएंगे।
और अब हम इसे कवर करके बीस मिनट के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पर, और इसे बीच बीच में हम चलाते भी रहेंगे। हम kantola fry बना रहे हैं तो हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे, इसे हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इस सब्जी को पकने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। बीस मिनट हो गए हैं और अब हम यहाँ गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे कि इसमें क्रिस्पीनेस आ जाए। पाँच मिनट हो गए हैं और अब हम यहाँ गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और अब हमारा kantola fry बन कर के रेडी हो गया है। अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। Thank you, thanks for watching.